Hello and welcome back friends, आप देख रहे हैं स्टडी मोमेंट YouTube Channel. आज इस वीडियो में बात करेंगे राज्यसभा से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उसके बारे में, साथ साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रह सकते हैं। सो वीडियो को लास्ट तक ध्यान से जरूर देखिएगा। इस वीडियो में वही क्वेश्चन लिया गया है जो अधिक बार एग्जाम में पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाने की संभावना है। सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर भी क्वेश्चन है इसमें, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और साथ में नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली सुबह में करेंट अफेयर्स का वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम मिलता रहे। फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं एग्जाम टाइम रिवीजन करने के लिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर टेलीग्राम पर भी जाकर सर्च कर सकते हैं स्टडी मोमेंट, और वहाँ से जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर ले। वहाँ पे हर रोज़ आपको सुबह में करेंट अफेयर्स का पीडीएफ और जितने भी एक्स्ट्रा वीडियो आता है उसका important PDF time to time डाला जाता है। तो चलिए क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है अपना, राज्यसभा है एक अस्थायी सदन। राज्यसभा जो है वो एक अस्थायी सदन है जिसे उच्च सदन भी बोला जाता है, जिसे उच्च सदन भी बोला जाता है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ? तो तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन हुआ है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है अपना, राज्यसभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। वही राज्यसभा का गठन कब हुआ? तो तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। अब पूछा जाएगा कि राज्यसभा की प्रथम बैठक कब हुई? तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये दोनों क्वेश्चन, आप नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा की सदस्यता के लिए न्यूनतम उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए? तो फ्रेंड्स का सही आंसर हो जाएगा तीस वर्ष। राज्यसभा के सदस्यता के लिए कम से कम तीस वर्ष की उम्र होना जरूरी है। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ये अनुच्छेद नवासी में बताया गया है, ये अनुच्छेद नवासी में बताया गया है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर फाइव, राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव कौन थी? तो फ्रेंड्स का सही आंसर हो जाएगा बी एस रामा देवी। राज्यसभा की प्रथम महिला महासचिव बी एस रामा देवी। अब यही बात किया जाता है अगर लोकसभा की, तो लोकसभा की प्रथम महिला महासचिव है स्नेहलता श्रीवास्तव, स्नेहलता श्रीवास्तव, स्नेहलता श्रीवास्तव, ठीक है फ्रेंड्स, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राज्यसभा के प्रथम उपसभापति कौन थे? तो फ्रेंड्स का सही आंसर हो जाएगा Shri S V Krishnamurthy Rao. Rajya Sabha के प्रथम उपसभापति कौन थे? तो श्री एस वी कृष्णमूर्ति राव थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है अपना, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो फ्रेंड्स का सही आंसर हो जाएगा छः वर्ष। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल जो होता है वो सिक्स वर्ष होता है। अब यही बात किया जाता है अगर लोकसभा के सदस्यों की कार्यकाल के बारे में, तो लोकसभा के सदस्यों की कार्यकाल पाँच वर्ष होता है। ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। राज्यसभा की संरचना अनुच्छेद 80 में किया गया है। राज्यसभा की संरचना अनुच्छेद 80 में किया गया है। अधिकतम राज्यसभा सदस्यों की संख्या 250 हो सकती है, अधिक से अधिक यानी मैक्सिमम राज्यसभा सदस्यों की संख्या। और वर्तमान में राज्यसभा सदस्यों की संख्या 245 है। वर्तमान में राज्यसभा के सदस्यों की संख्या 245 है, जिसमें से 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। ये 12 सदस्य ऐसे सदस्य होते हैं जिन्हें कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवी या फिर सहकारिता के क्षेत्र में विशेष ज्ञान का अनुभव होना चाहिए। शेष 233 जो बचते हैं फ्रेंड्स, शेष 233 जो बचते हैं 245 में से 12 राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। 233 जो बचते हैं वो सदस्य संघ की इकाइयों का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसमें से एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष, इसमें से एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं, यानी 233 में से एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं। ये अनुच्छेद, ये अनुच्छेद तिरासी के एक में बताया गया है, तिरासी के एक में चर्चा किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, अब अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, राज्यसभा कब भंग की जाती है? तो राज्यसभा कभी भी भंग नहीं की जा सकती है। यही एक ऐसा सदन है जिसे कभी भंग नहीं की जा सकती है, किसी के द्वारा भंग नहीं किया जा सकता है। वही लोकसभा जो है उसको भंग किया जा सकता है, ठीक है ना, उसको भंग किया जा सकता है, लेकिन राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता, किसी के द्वारा भी कब भंग नहीं किया जा सकता। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बारह। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह दिन। इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह दिन। धन विधेयक पारित करने के लिए राज्यसभा को कितना समय दिया जाता है? तो चौदह दिन दिया जाता है। अब बात कर लेते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में। तो धन विधेयक के संबंध में राज्यसभा को केवल सिफारिशें करने का अधिकार है, ठीक है ना। राज्यसभा केवल सिफारिश कर सकता है, जिसे मानने के लिए लोकसभा बाध्य नहीं है, ठीक है। यदि इस समय विधेयक वापस नहीं होता है तो पारित समझा जाएगा, ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। राज्यसभा धन विधेयक को न ही केवल स्वीकार कर सकती है, न ही केवल अस्वीकार कर सकती है और न ही उसमें कोई संशोधन कर सकती है। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। बस इसको सिफारिश करने के लिए आदेश दिया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दादर और नागर हवेली, दमन व द्वीप और लक्षद्वीप, ये केंद्र शासित प्रदेश भी इसमें शामिल है। राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है तो केंद्र शासित प्रदेश जो आपको दिखाई दे रहे हैं इस तरह से, ये प्रतिनिधित्व नहीं है राज्यसभा में। ये आप ध्यान में रख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा सेलेक्टेड क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पिछले बार एग्जाम में पूछे ना पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह है, राज्यसभा को भंग करने में कौन सक्षम है? तो कोई नहीं। अभी मैंने चर्चा किया है कि राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता और किसी के द्वारा भी भंग नहीं किया जा सकता। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है अपना, राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार किसको है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स राष्ट्रपति को। राज्यसभा के सदस्यों को नामित करने का अधिकार राष्ट्रपति के पास है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है अपना, सर्वप्रथम किस फिल्म अभिनेता को राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा पृथ्वीराज कपूर। इसका सही आंसर हो जाएगा पृथ्वीराज कपूर। ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। सर्वप्रथम किस फिल्म अभिनेता को राज्यसभा का सदस्य मनोनीत किया गया था? तो पृथ्वीराज कपूर को। ठीक है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखते हैं, राज्यसभा के लिए नामित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नरगिस दत्त। नरगिस दत्त जो है वो प्रथम फिल्म अभिनेत्री है जो राज्यसभा के लिए नामित किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर सोलह, राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर हो जाएगा 250। राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितना हो सकता है? तो 250 हो सकता है। ये अनुच्छेद 80 में बताया गया है, ये अनुच्छेद 80 में बताया गया है, ये आप ध्यान में रख लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपका, वर्तमान समय में राज्यसभा में सदस्यों की प्रभावी संख्या कितनी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 250। ठीक है, और अधिक से अधिक 250 और अधिक से अधिक 250 हो सकता है, लेकिन वर्तमान में कितना है तो 245 है, जिसमें से 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है आपका, किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा में। राज्यसभा ही एक ऐसा सदन है, राज्यसभा ही एक ऐसा उच्च सदन है जहाँ पे अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 यानी इतना ही तक था। एक्स्ट्रा फैक्ट बारे में बात कर लेते हैं तो राज्यसभा सदन की अध्यक्षता असदस्य द्वारा की जाती है। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर 18 के एक्स्ट्रा फैक्ट के बारे में चर्चा था। ठीक है, राज्यसभा सदन की अध्यक्षता असदस्य द्वारा की जाती है। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.